Hlo dostoo, Raadhe Raadhe. कैसे हैं आप सब? I hope बहुत बढ़िया होंगे। तो हाजिर हूँ एक और वीडियो के साथ। आज है लेक्चर थर्ड और हम जो है pharmacognosy पढ़ रहे हैं। तो pharmacognosy में हमने दो ड्रग्स पढ़ी थी, एलोए और सीना के बारे में, ठीक है। एलो भी बोल सकते हैं जिसको आप एलोवेरा भी बोलते हैं, और सीना, ठीक है, जो कि एक Laxative ड्रग्स हैं। तो आज की वीडियो में जो है हम laxatives के बारे में ही पढ़ेंगे, थोड़ी सी डिटेल स्टडी करेंगे कि लैक्सेटिव क्या होते हैं। हम पढ़ रहे हैं कि भाई Laxative ड्रग्स हैं, कॉन्स्टिपेशन को ट्रीट करें, लेकिन होती क्या है, कैसे ये अपना काम शो करती हैं, वो हम इस वीडियो में आज जो है वो देखेंगे। तो कोई चीज़ अगर आपको नहीं समझ आती है तो मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ कि मैं भी एक लर्नर हूँ, तो आप मेरे से जो है वो पूछ सकते हैं comment सेक्शन में, मैं उसका जो है आंसर देने का पूरा जो है वो ट्राई करूँगा। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। लैक्सेटिव पढ़ने से पहले हमें पता होना चाहिए कि कॉन्स्टिपेशन क्या होती है, ठीक है जी। तो कॉन्स्टिपेशन क्या होती है हमारे पास आता है, तो constipation is the common gastrointestinal disorder characterized by infrequent bowel movement, hard और lumpy stool and difficult passing stool. Infrequent bowel movement का मतलब होता है कि कभी-कभी होने वाली या जिसमें इरेगुलरिटीज़ हो। इनफ्रिक्वेंट का मतलब होता है इरेगुलरिटीज़ होना। हार्ड और लंपी, हार्ड का मतलब होता है सख्त और लंपी का मतलब होता है जिसे गांठदार होना या ढेलेदार, ठीक है, गांठ सी बन जाना, ठीक है, एंड डिफ़िकल्ट पासिंग। तो जो कॉन्स्टिपेशन है एक गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल डिसऑर्डर है जिसमें क्या होता है कि bowel movement जो है हार्ड हो जाता है, एक लंपी हो जाता है। लंपी मीन्स जो गांठदार हो जाता है और डिफ़िकल्ट होता है passing through the rectum, rectum से पास होने में डिफ़िकल्ट हो जाता है। हाँ जी, तो हम मैं आपको बताऊं तो ये होती है हमारी इस तरह से जो है वो यहाँ जो है वो इस तरह से, ठीक है, इस तरह से जो है हमारी, सबसे पहले आप सबको पता है कि खाना हमारी जो है मुंह से शुरू होता है, ठीक है, माउथ से शुरू होगा, जिसमें हमारी जीभ बड़े स्वाद के साथ खाने को लेती है। उसके बाद वो स्टमक में जाता है। स्टमक में जाने के बाद हमारी जो भी एंजाइम्स के द्वारा खाने को जो है वो प्रोटीन्स वगैरह को जो है वो एब्जॉर्ब किया जाता है, फिर इंटेस्टाइन में जाता है, फिर स्मॉल लार्ज इंटेस्टाइन में जाता है, फिर स्मॉल इंटेस्टाइन में जाता है, ठीक है। तो उस तरह से जो स्मॉल इंटेस्टाइन में पहले जाएगा, फिर लार्ज इंटेस्टाइन कॉलन में जाएगा, ठीक है। कॉलन से फिर कॉलन भी तीन चार टाइप में होता है, सिग्मॉइड होता है, ठीक है, असेंडिंग डिसेंडिंग, इस तरह से कॉलन होते हैं, ठीक है, उनके बारे में बताता हूँ आपको। तो जो लार्ज इंटेस्टाइन में जब खाना जाएगा तो जो भी हमारे पास लास्ट में जो एब्जॉर्ब्ड फूड का, जैसे मान लो जो भी प्रोटीन्स वगैरह है, ठीक है, जो भी एंजाइम्स है वो उस प्रोटीन को तोड़ रहे, नहीं खाने को तोड़ के प्रोटीन्स वगैरह को यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, जो भी प्रोसेस होती है हमारी बॉडी में, तो उन सब के बाद जो भी हमारा वेस्ट मटेरियल होता है, ठीक है, जो भी हमारा स्टफ बचता है, ठीक है, तो वो जो है हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन में जाने के बाद लार्ज इंटेस्टाइन में जो भी फाइबर स्टफ, वाटर बेस्ड जो भी बचता है वो लार्ज इंटेस्टाइन के कॉलन पार्ट में आता है, ठीक है, कॉलन पार्ट में आता है। और कॉलन पार्ट में आने के बाद वो जो है फिर रेक्टम से होता है हमारी बॉडी से एक्सक्रीट आउट हो जाता है, ठीक है, फीसिस के थ्रू। ये सब आपको प्रोसेस पता है, ठीक है जी। तो हमने देखना है कि कॉन्स्टिपेशन कैसे होती है, ठीक है। ये हमने देख लिया कि थोड़ी इस तरह से, हाँ जी, तो ये लार्ज इंटेस्टाइन का पार्ट है, ठीक है। क्या है? लार्ज इंटेस्टाइन का पार्ट है, जिसमें हमारे पास ये जो है, ये हमारे पास आती है असेंडिंग कॉलन, ठीक है, ये हमारे पास आता है डिसेंडिंग कॉलन, ये आता है हमारे पास ट्रांसवर्स कॉलन और यहाँ आता है हमारे पास सिग्मोइड कॉलम। तो खाना जो है यहाँ से जो भी डाइजेस्ट होके आ रहा है, ठीक है, जो भी हमारे पास बाद में लास्ट में फाइबर्स बच रहे हैं, स्टफ बच रहा है, वो हमारी लार्ज इंटेस्टाइन में आता है। लार्ज इंटेस्टाइन में आने के बाद हमारा जो कॉलन है वो क्या कर लेता है कि पानी को एब्जॉर्ब कर लेगा, ठीक है। अगर कॉलन पार्ट जो है पानी को एब्जॉर्ब नहीं करेगा तो हमें जो है लूज मोशंस हो सकते हैं, बहुत ज़्यादा पानी होगा तो वाटरी स्टूल आएगा, ठीक है। तो पानी को एब्जॉर्ब कर लेगा और जो स्टूल हमारे पास एक ड्राई मटेरियल होता है, ठीक है, जिसको पॉटी भी बोलते हैं या पॉपी बोल सकते हो आप, वो जो है ड्राई मटेरियल हमारे पास बचता है वो हमारा एक्सक्रीट आउट हो जाता है जी लार्ज इंटेस्टाइन के थ्रू रेक्टम से होते हुए। अब फिर से इसको बनाना पड़ेगा भाई, तो थोड़ा आप ड्राइंग के ऊपर ध्यान न देते हो, समझें कि क्या मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ। तो जो स्टूल है जब वो जो है हार्ड फॉर्म में रहता है और हमारे यहाँ पे रेक्टम में जो है वो इकट्ठा हो जाता है, ठीक है, मान लो कि वो आगे नहीं जा रहा है, हार्ड फॉर्म में हो गया, पूरा ही पानी उसमें से ऑब्जॉर्ब्ड हो गया, बिल्कुल पानी जो है ख़त्म हो गया है, ठीक है। तो हार्ड फॉर्म में हमारे यहाँ पे रहेगा वो, ठीक है, रेक्टम पोर्शन में, और यहाँ पे पेन होना शुरू हो जाएगी। क्या हो जाएगी शुरू? पेन होना शुरू हो जाएगी। पेनफुल जो है वो हमारे पास क्या होगा, जो है वो मूवमेंट होगी, ठीक है, मतलब ऑब्स्ट्रक्शन काउज हो जाएगी जिसकी वजह से पेन होती है हमारे यहाँ पे, ठीक है, रेक्टम के एरिया में। तो वो कॉन्स्टिपेशन का पार्ट होता है कि जब जो है वो बहुत सारा पानी जो है एब्जॉर्ब्ड हो जाएगा, बिल्कुल ड्राई जो है वो फिकल मटेरियल हो जाएगा, उसकी वजह से जो है वो हमारे रेक्टम एरिया में जो है वो इकट्ठा हो जाएगा और हमें ऑब्स्ट्रक्शन काउज करवा देगा, वो हमारे पास कॉन्स्टिपेशन होती है। उसके कारण जो है वो जो हमारा जो फीसिस है वो आगे नहीं निकल पाता है हमारे रेक्टम से और हमें जो है पेन होती है, ठीक है जी। दूसरी बात हमें ये पता होती है कि वो पेन कैसे अराइज होगी यहाँ पे, ठीक है। क्या होता है हमारी जो इंटेस्टाइन में होती है, ठीक है, तो उसमें जो होते हैं पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट होती है, सबको पता है ऐसे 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 मूवमेंट होती है जिसके कारण जो है वो खाना आगे आगे जाता है, ठीक है, खाना आगे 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 जैसे सेम वैसे ही जो है वो फिकल मटेरियल भी आगे आगे होता है, वो रेक्टम में जाएगा, वो रेक्टम में आगे नहीं जा पा रहा है, इतना ड्राई हो गया, इकट्ठा यहाँ पे मांस बन जाएगा वो, ठीक है जी।
यहाँ पे रेक्टम एरिया में इतना मास बन जाएगा वो कि वो आगे नहीं जा पाएगा, लेकिन जो पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट हो रही है हमारे लार्ज इंटेस्टाइन में वो होती रहेगी और उसकी वजह से जो है हमें यहाँ पेन होगी, क्योंकि वो तो आगे को धकेल रहा है फीसिस को, लेकिन फीसिस जो है वो हमारी बॉडी से बाहर नहीं निकल पा रहा है, तो उसकी वजह से जो है यहाँ पे पेन होगी। और जब हम एक्सरे करवाते हैं तब हमें डिटेक्ट होता है कि यहाँ पे जो है फिकल मटेरियल बहुत ज़्यादा हो गया है, और उस केस में फिर हम जो है एनीमा देते हैं सबसे पहले, उसके बाद laxatives वगैरह देते हैं, ठीक है। तो मेन जो है वो ये हमारे पास जो है वो मैकेनिज्म आता है, यही मैं शायद आपको आगे समझाता, वही मैंने आपको पहले समझा दिया, ठीक है। तो क्या होता है कॉन्स्टिपेशन की एक इरेगुलर bowel movement होती है, इनफ्रिक्वेंट bowel movement होती है, हार्ड और लंपी स्टूल जो होते हैं जिसके कारण जो है डिफिकल्टी हो जाती है स्टूल को पास आउट होने में। कॉन्स्टिपेशन एक कंडीशन होती है जिसमें जो है वो three stool per week, less than three stool per week, ठीक है, तीन स्टूल से कम जो है पर वीक में होते हैं उसको हम कॉन्स्टिपेशन बोलते हैं। मतलब तीन बार आप जो है वो पॉटी करने जाते हो, उससे कम जब हो जाता है वीक्स में, एक हफ्ते में, तो वो जो है वो कॉन्स्टिपेशन का जो है वो काउज हो जाता है, ठीक है जी। मैकेनिज्म ऑफ एक्शन सेम वही मैं आपको समझा दिया पीछे, यही है कि खाना है हमारी बॉडी में, ठीक है, मूव्स होता है स्टमक से, लार्ज इंटेस्टाइन से, कॉलन में अब्जॉर्ब होता है water, bile forming water products और स्टूल, ये ऑब्जॉर्ब हो जाते हैं हमारे कॉलन में। मसल कॉन्ट्रैक्शन होती है, पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट, जिसके कारण जो होता है वो खाना रेक्टम की तरफ जाता है। At a rectum stool become solid because water has been absorb, पानी पूरा एब्जॉर्ब हो गया हमारे कॉलन के द्वारा, पानी पूरा एब्जॉर्ब कर लिया गया है। तो क्या होता है कि हमारे जो रेक्टम एरिया है वहाँ पे क्या होगा, एक स्लग की फॉर्मेशन हो जाएगी। स्लग का मतलब होता है वही एक मतलब ढेर से इकट्ठा हो जाएगा और उसकी वजह से जो होता है वो कॉन्स्टिपेशन काउज हो जाती है, ठीक है। रेक्टम से जो है हमारा जो है वो फिकल मटेरियल नहीं निकल पाता है और हमें जो है वो कॉन्स्टिपेशन काउज हो जाती है, ठीक है जी। मैकेनिज्म ये हो गया। उसके बाद हम चलते हैं, अच्छा ये मैंने एक डायग्राम आपको बताई थी कि क्या क्या होता है, जो मैंने आपको पीछे बता दी। इस तरह से डिसेंडिंग कॉलन हो गया जिसको हम सिग्मॉइड कॉलन बोलते हैं, फिकल इंफेक्शंस, ठीक है, तो इस तरह से होता है। स्मॉल इंटेस्टाइन है, यहाँ से स्मॉल इंटेस्टाइन ये है, ये लार्ज इंटेस्टाइन है, ये जो है वो हमारे पास descending col sorry ascending descend ascending colon है, डिसेंडिंग कॉलन है, ठीक है, फिकल इन्फेक्शन है, ठीक है, सिग्मॉइड कॉलन है, रेक्टम है और एनस है, ठीक है। ये आप पार्ट्स यहाँ से देख लीजिए। उसके बाद भी आगे इनका जिक्र होगा जब यूजेस वगैरह के बारे में लैक्सेटिव के, तो आपको मैं डायग्राम यहीं पे शो कर रहा हूँ कि ऐसे ऐसे जो है वो एक स्लग फॉर्म जो होता है वो फॉर्मेशन हो जाती है, जिसकी वजह से जो होती है वो हमें कॉन्स्टिपेशन जो है वो होती है। मैंने आपको मैकेनिज्म बता दिया, आपको इतना ज़्यादा जानने की ज़रूरत नहीं है कोग्नोसिस में, फिर भी मैंने आपको जो है थोड़ा सा क्लियर कर दिया कि क्या होती है कॉन्स्टिपेशन, ठीक है जी।
आगे आपका आता है कि किसकी वजह से कॉन्स्टिपेशन होती है। डाइट की वजह से हो सकती है, लैक ऑफ एक्सरसाइज हो सकती है, ठीक है, एज की वजह से हो सकती है, रेगुलर बाउल हैबिट की वजह से, मतलब आप जो है वो टाइमली जो है वो अपने पेट को साफ़ नहीं रख रहे हैं, ड्रग इंड्यूस जैसे ओपिऑइड्स हो गए, एंटीहिस्टामिनिक, नारकोटिक्स, एंटीसाइकोटिक्स, ये कॉन्स्टिपेशन काउज कर सकते हैं। डिजीज स्टेट, ठीक है, like inflammatory bowel syndrome, hernias, gastrointestinal tumour, intestinal obstructions, ये सब काउज करवा सकते हैं। Dysfunction of myenteric plexus, myenteric plexus का क्या मतलब होता है? ये वो जो है वो सिग्नल्स होते हैं जो हमारे हम्म, कहाँ पे होते हैं ये माई एंटेरिक प्लेक्सिस, हमारे <clears throat> जो लेयर्स होती हैं, हमारे जो लेयर्स होती हैं, सर्कुलर स्मूथ लेयर जो होती है हमारे किस में होती हैं, स्टमक में होती हैं, वहाँ पे ये जो होते हैं वो पाए जाते हैं। और हमारे जो है स्टमक की लाइक गैस्ट्रिक जो है वो गैस्ट्रिक जो बनती है उसको ऑपरेट करते हैं, हमारी गट मोटिलिटी को ऑपरेट करते हैं, ठीक है, और जो भी हमारे गट हार्मोन्स हैं उनको जो है वो ऑपरेट करते हैं। मतलब एक तरह से ये जो है वो ट्रांसमीटर का काम आप समझ सकते हैं कि सिग्नल जो है वो देते हैं। ये एंटारिक जो नर्वस सिस्टम है, एंटारिक नर्वस सिस्टम, उसका जो होता है वो पार्ट होता है माइंट्रिक प्लेक्सिस, ठीक है जी। सिम्टम्स क्या होते हैं, हमें क्या सिम्टम्स देखने को मिलते हैं कॉन्स्टिपेशन के? इनफ्रिक्वेंट डेफिकेशन, ठीक है, मतलब जो है वो फिकल मटेरियल का एक्सक्रीट आउट नहीं होना, इरेगुलर मतलब कभी कभी होना, नोजिया हो सकता है, अर्ज टू वॉमिट मतलब वॉमिटिंग आ सकती है। वॉमिटिंग का मतलब है कि उल्टी होना। नोजिया का और वॉमिटिंग में बहुत बड़ा डिफरेंस है भाई। नोजिया का मतलब होता है जी मचलाना, लाइक कि अर्ज टू वॉमिट, वॉमिट करने का मन हो रहा है, और वॉमिटिंग में आपको जो है वो वॉमिटिंग हो जाती है, मतलब आपका खाना जो भी आपने खाया पिया वो बाहर निकल जाता है। इसमें सिर्फ आपका जी मचलाता है। फीलिंग क्विकली, फुल क्विकली कि आपका पेट भरा हुआ लगेगा। एनोरेक्सिया कि आपको जो है फियर है कि आप मोटे ना हो जाएं। Stool are hard, small and difficult to evacuate. Rectal bleeding हो सकती है, ठीक है जी, ये सिम्टम्स हैं। Management, changing the lifestyle, lifestyle change कर सकते हो, रेगुलर bowel movement, ठीक है, regular bowel habit B O W L, ठीक है जी। प्लेंटी ऑफ फ्रेश वेजिटेबल खा के, डाइटरी मॉडिफिकेशन करके और लैक्सेटिव लेके। अब चलते हैं लैक्सेटिव क्या होते हैं। लैक्सेटिव वर्ड जो है वो लैक्सेयर लेटिन वर्ड है, जो लैक्सेयर टू लूजन, ठीक है, लैक्सेयर से निकला है to loosen. Laxative substance are that loosen the stool and increases the bowel movement, जो स्टूल को लूजन कर देते हैं, मतलब लूजन करना मतलब उसमें थोड़ा सा पानी कंटेंट डाल देंगे, जो बहुत ड्राई हो गया उसमें थोड़ा सा पानी डाल के उसको जो है हमारी बॉडी से निकालने में हेल्प करते हैं, ठीक है, to increase the bowel movement, increase peristaltic movement को बढ़ा देते हैं। लैक्सेटिव और फूड कंपाउंड और मेडिकेशन हो सकती है। लैक्सेटिव ज़रूरी नहीं आपको खाने से ही मिलेंगे, मतलब जो सॉरी लैक्सेटिव ज़रूरी नहीं आपको दवाइयों से ही मिलेंगे, वो खाने से भी आपको मिल सकते हैं, ठीक है।
फूड कंपाउंड और मेडिकामेंट दैट मीन्स कंज्यूम, ठीक है, जिनको हम खाते हैं ताकि bowel movement इंक्रीज हो सके और स्टूल जो है वो लूजन हो सके, बॉडी से एक्सक्रीट आउट हो सके। Laxative any drug use to treatment of constipation promote evacuation of the faeces. Faeces की इवैक्यूएशन को बढ़ाने के लिए, इवैक्यूएशन का मतलब भी सेम वही है कि बॉडी से निकालने के। ड्रग विच प्रमोट डेफिकेशन, जो कि डेफिकेशन को प्रमोट करती है, push out the excreta from the body through the anus. Anus से जो है वो हमारे जो है वो जो एक्सक्रीटा है, एक्सक्रीटा मतलब जो पॉपी है या पॉटी है या फीस फिकल मटेरियल, उसको निकालना है बॉडी से, ठीक है जी। डिफरेंस इन लैक्सेटिव और परगेटिव। लैक्सेटिव और परगेटिव में डिफरेंस पूछा जाता है कई बार, ठीक है, क्योंकि ये जो है वो एक आम क्वेश्चन हो सकता है जिसको हम सोचते हैं कि सेम ही है, लेकिन नहीं। लैक्सेटिव को एपीरियंट्स भी बोलते हैं, परगेटिव को कैथरेटिक भी बोलते हैं, ठीक है, C A T H A R T I C, ठीक है। माइल्ड एक्शन देता है, elimination of soft stool but firm stool, ठीक है। ये जो होता है स्टूल को सॉफ्ट स्टूल के फॉर्म में दे देता है, निकाल देता है, लेकिन माइल्ड एक्शन देता है। परगेटिव स्ट्रॉन्गर एक्शन देते हैं और result in more fluid evacuation, बहुत ज़्यादा फ्लूइड की फॉर्म में जो है हमारे इसको जो है वो निकालते हैं। यहाँ बोला है बट फॉर्म स्टूल, स्टूल का मतलब है कि एक मतलब ढेले में ही निकालेंगे। यहाँ पे जो बिल्कुल फ्लूइड, फ्लूइड ही हमारे पास इवैक्यूएशन होगी, बिल्कुल पतला मतलब फ्लूइड की फॉर्म में हमारी बॉडी से जो है वो एक्सक्रीट आउट होगा, जो भी एक्सक्रीटा है या जो भी फिकल मटेरियल है, ठीक है जी। हाँ जी। Mechanism of laxative, little amount of laxative is absorb करेंगे हम, increases the bulk of faeces, colonic content को बढ़ा देता है, फीसिस को बढ़ा देता है, हमारे पानी के कंटेंट को जो है फिकल मटेरियल में बढ़ा देगा, और increases the water content in faeces और promote evacuation of the faeces, faeces के इवैक्यूएशन को बढ़ा देता है हमारी बॉडी से। इवैक्यूएशन का मतलब होता है हमारी बॉडी से उसको निकालना बाहर। अच्छा, सीना, सीना हमारे पास एक ड्रग हमने पढ़ी थी, उसके बारे में एक आपको इंपॉर्टेंट चीज़ मैं बता दूँ कि सीना जो है वो जब हमारे स्टमक में जाएगी, जब हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन में जाएगी, तो वो जो है वो इनएक्टिव फॉर्म में रहती है, लेकिन जैसे ही वो हमारे लार्ज इंटेस्टाइन में जाएगी, कॉलोनिक एरिया में जाएगी, तो वो जो है वो एक्टिव हो जाएगी। देन जो है वो अपने एक्शन शो करके हमारे जो है स्टूल को बाहर जो है वो निकालती है, ठीक है। याद रखेंगे, एक इंपॉर्टेंट है इसमें कि सीना जो है वो इनएक्टिव में ही फॉर्म में रहेगी जब तक वो स्मॉल इंटेस्टाइन में, स्टमक में, लेकिन कॉलोनिक एरिया में जाके वो है जो वो है लार्ज, सॉरी कॉलोनिक एरिया में जाके जो है वो एक्टिव फॉर्म में होके जो अपना एक्शन जो है वो शो करेगी, ठीक है जी। हम्म। क्लासिफिकेशन ऑफ लैक्सेटिव के क्लास में बल्क फॉर्मिंग होते हैं जिसमें डाइटरी फाइबर, ब्रान और इसबगोल आ जाता है। इसबगोला भी हमारे लैक्सेटिव है जो कि हमारे सिलेबस में भी है। स्टूल सॉफ्टनर, लुब्रिकेंट लैक्सेटिव आ जाते हैं, ठीक है। स्टूल सॉफ्टनर या laxative, lubricant laxative, liquid paraffin and docusate, ठीक है। स्टिमुलेंट परगेटिव आते हैं, कैस्टर ऑयल, सीना, कैस्करा ऑयल, ठीक है।
Bisacodyl D Y L, sodium picosulfate. Osmotic laxative lactulose, milk of magnesia. तो इनको आपको ज़्यादा डिटेल में पढ़ने की ज़रूरत नहीं, बस पता होना चाहिए कि कौन-कौन से क्लासिफिकेशन होती हैं लैक्सेटिव की, ठीक है जी। तो हमारे जो सिलेबस में है वो एक सीना है, एक इसबगुला है, एक एलॉय है और एक कैस्टर ऑयल है। हमने सीना और एलॉय को पढ़ लिया है, इसबगुला और कैस्टर ऑयल को हम पढ़ेंगे, ठीक है। और जल्दी मैं आपको ये भी बताऊंगा कि कैसे इनको ट्रिक के साथ पढ़ना है, तो स्टे ट्यून विद मी, और जल्दी ही जो वो ट्रिक भी लाएंगे, तो धीरे धीरे ही सब होगा, ठीक है जी। तो यूजेज ऑफ लैक्सेटिव, लैक्सेटिव का यूज़ किस लिए होता है? To treat the constipation and diarrhoea. Diarrhoea वो कंडीशन होती है जिसमें जो है डी अरेंजमेंट ऑफ द डेफिकेशन, मतलब इन्फ्लामेशन, डी डायस्चिया हो जाती है कि मतलब इरेगुलर हमारे जो है वो डेफिकेशन होना, अच्छे से बॉडी से जो है वो स्टूल नहीं निकलना, ठीक है, पास आउट, पास आउट होना। तो डायस्चिया जो है कंडीशन दो कारणों से हो सकती है। एक तो हेमोरॉइड्स, हेमोरॉइड्स होते हैं मतलब जिसमें जो होता है हमारे इन्फ्लामेशन, जिसको हम इन्फ्लामेशन स्वेलन हो जाती है हमारे रेक्टम की वेन्स में या एनस में, और जिसके कारण डिस्कम्फर्ट होता है या ब्लीडिंग जो है वो हो सकती है, ठीक है। या डायस्चिया किसका और किसके कारण हो सकता है डायस्चिया? ये हो सकता है हमारे जो है वो dehydration, faecal material, faecal material में जो है वो बिल्कुल ही जो है वो पानी की कमी हो जाती है और वो मैटर जो हमारे रेक्टम में जो है वो इकट्ठा हो जाता है, स्लग बना देता है, तो उससे हमें पेन होती है, तो उसको ट्रीट करने के लिए जो है वो लैक्सेटिव होते हैं। To avoid undue straining at the defecation in case of hernia and haemorrhoids and cardiovascular disease, मतलब अनस्ट-, सॉरी स्ट्रेनिंग को कम करने के लिए डेफिकेशन करते समय, ठीक है, जब भी हम स्टूल को अपनी बॉडी से निकालते हैं तो हमें स्ट्रेनिंग होती है, खिंचाव होता है, तो इस खिंचाव को कम करने, जब कॉन्स्टिपेशन होती है तो हमें खिंचाव पड़ता है जब भी हम फिकल मटेरियल को बाहर निकालते हैं, तो उस खिंचाव को कम करने के लिए हर्निया के केस में, हेमोरॉइड्स के केस में और कार्डियोवास्कुलर डिजीज़ के केस में कॉन्स्टिपेशन लिए जाते हैं। बेड रिडन पेशेंट के केस में कॉन्स्टिपेशन दिए जाते हैं। बेड रिडन का मतलब होता है जो कि पेशेंट बंदा जो है वो बिस्तर पे पड़ गया है, मतलब उठ नहीं सकता है, तो क्या होता है कि उसको पेन हो रही है कॉन्स्टिपेशन के दौरान, तो उसको जो है वो पहले जो है वो एनीमा दिया जाता है, उसके बाद अगर बहुत ज़्यादा हो जाती है कॉन्स्टिपेशन उसको एनीमा दे के जो है उसको पूरे जो कंटेंट होता है फिकल मटेरियल जो जम गया होता है उसको निकालते हैं स्लग को, उसके बाद कॉन्स्टिपे-, सॉरी लैक्सेटिव स्टार्ट करते हैं, ठीक है जी। बेड रिडन मतलब बिस्तर पे पड़े हुए patient. Before and after surgery of anorectal disease, anorectal disease के सर्जरी से पहले और बाद में जो है लैक्सेटिव दे देते हैं। एनोरेक्टल डिजीज़ कौन सी डिजीज़ होती है जो कि इफेक्ट करती है हमारे एनस और रेक्टम पार्ट को, ठीक है जी। एनस और रेक्टम पार्ट को जो है वो इफेक्ट करती है एनोरेक्टल डिजीज़। एक ऐसी इसमें एग्जांपल आपके पास आ जाता है कि इसमें एक टीयर सी एनल फिशर, एनल फिशर आ जाता है हमारे पास, F I double S U R E, ठीक है। तो इसमें हमारे पास क्या होता है कि एक टीयर सा फॉर्म हो जाता है, मतलब छोटा सा बिंदु की तरह फॉर्म हो जाएगा, ठीक है, जो कि जैसे आप बैठोगे तो उससे जो है ब्लीडिंग होना शुरू हो जाती है, ठीक है, जो कि लाइनिंग ऑफ एनस के ऊपर शुरू होता है, ठीक। तो यही था आज की वीडियो में, आई होप आपको पसंद आई होगी और थोड़ी सी भी इंफॉर्मेटिव लगी होगी तो please like share and subscribe. Profession of pharmacy, sorry.
आज के लिए इतना ही, तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you so much. Radhe Radhe.